हवाई हमलों के खतरों को देखते हुए भारत ने अपना पहला एयर डिफेंस सिस्टम पंजाब में तैनात कर दिया है। जी हां, भारतीय वायुसेना ने रूस से मिले S four hundred air defence missile system के पहले स्क्वाड्रन को पंजाब में तैनात किया है। सरकारी सूत्रों के मुताबिक आपको बता दें, जानकारी दी गई है और ऐसे में सूत्रों के मुताबिक चीन और पाकिस्तान दोनों से हवाई हमले के खतरों को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। इस महीने के शुरुआत में रूसी मिसाइल सिस्टम के पार्ट्स भारत पहुंचने शुरू हो गए हैं और अगले कुछ हफ्तों में यूनिट पूरी तरह से संचालित होना शुरू हो जाएगी। एस फोर हंड्रेड की क्या खासियत है, अब आपको ये भी बता देते हैं। S four hundred air defence system के पांच स्क्वाड्रन को भारत ने रूस से पैंतीस हजार करोड़ रुपए में खरीदा है। ये हवा में चार सौ किलोमीटर पर खतरों को नष्ट कर सकता है। इस साल के अंत के पहले स्क्वाड्रन की डिलीवरी पूरी हो जाएगी। सूत्रों के मुताबिक हवाई और समुद्री मार्ग से उपकरण भारत लाए जा रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक पहला स्क्वाड्रन तैनात होने के बाद एयरफोर्स पूर्वोत्तर सीमा पर फोकस करेगी और देश भर में सैन्य कर्मियों को ट्रेनिंग भी मुहैया कराएगी। ऐसे में भारतीय वायुसेना के अधिकारियों और कर्मचारियों को रूस में इस सिस्टम पर ट्रेनिंग भी दी गई है। साथ ही इस एयर डिफेंस सिस्टम से भारत को दक्षिणी एशियाई देशों पर बढ़त मिलेगी और वो दुश्मन के हवाई जहाजों और क्रूज मिसाइलों को हवा में चार सौ किलोमीटर पर ही नष्ट करने में सक्षम होगा। S four hundred missile defence system में चार अलग-अलग मिसाइलें लगी हैं, जिससे दुश्मन के जहाज और उस पर लगी मिसाइलें ए डब्ल्यू ए सी एस जहाजों को चार सौ किलोमीटर, ढाई सौ किलोमीटर, मीडियम रेंज एक सौ बीस किलोमीटर और चालीस किलोमीटर की शॉर्ट रेंज पर तबाह किया जा सकता है। सूत्रों के मुताबिक सख्त मोल भाव की वजह से भारत एस फोर हंड्रेड की कीमत बिलियन डॉलर कम कराने में सफल हुआ है। तो अब यानी कि पंजाब में ये एस फोर हंड्रेड मिसाइल तैनात कर दी गई है, क्योंकि दुश्मन देशों से हवाई खतरे को देखते हुए ये फैसला लिया गया है।